अस्सलाम अलेकुम वेल्कम टु मैं चानल अम्मी की रेसिपी आज हम बनाएंगे इंस्टेंट पोहे का मिक्स्टर पोहे का मिक्स्टर बनाने के लिए जो सामगरी चाहिए वो है पेपर पोहा यानिके थिन पोहा एक कथोरी थिन पोहा लगभग 200 ग्राम के आसपास आधी कथोरी कटिहवी हरी मिर्च आधी कथोरी मूंग फल्ली आधी कथोरी रोस्टेट चना थोड़ा लहसन करीपता नमक हल्दी और चार से पांच लाल मिर्च तड़के के लिए अब एक कडाई में थिन पोहे को पहले तो हल्के से रोस्ट कर लेंगे धीमे फ्लेम में चलाते हुए इसे थोड़ा रोस्ट कर लेंगे सिर्फ पांच मिनिट कडाई में टू टेबल स्पून तेल डालकर उसे गरम करेंगे तड़का लगाएंगे पहले राई कड़ी पत्ता दालेंगे फिर मौंगफली दालकर अच्छे से तलेंगे हमें मौंगफली को अच्छे से तलना है इसके बाद हम कटी हीवी हरी मिर्च दालेंगे हरी मिर्च को भी अच्छे से भून लें रोस्टेड चैना दालेंगे मिर्च को अच्छे से भून जाने के बाद इसके बाद रोस्टेड चैना दालकर इसे भी भून लेंगे और चार से पांच लाल मिर्च दालकर इसे भी भून लेंगे हम यह सब मीडियम प्ले में भून रहे हैं लहसन का अब हम क्रश करकर दालेंगे अच्छे से तेल में भून लेंगे अब नमक और हल्दी दालकर मिक्स कर लेंगे अब इसमें रोस्टेट पोहे को दालकर मिक्स कर लें थिन पोहे को अब हम इस मिक्सचर में अच्छे से मिक्स करेंगे फलेम लो रखें अच्छे से mix करने के बाद हम flame को अब off कर दे और एक serving bowl में इस mixture को serve कर ले थिन पोहे का masala mixture अब बन के तयार है आप इसे चाय के समय as a snacks ले सकते हैं और आप कोई महमान घर पर आए हैं तो उन्हें भी चाय के time serve कर सकते हैं और अगर आपको कहीं बाहर जाना हो तो आप इसे ले जा सकते हैं आप इसे एक महने तक एक box में डाल कर store भी कर सकते हैं Thanks for watching मेरे चानल को subscribe करें, bell icon को press करें और like करें